ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको सोमवार के उपाय बता रहा हूँ। दोस्तों, प्रत्येक सोमवार के दिन अगर आप ये उपाय करते हैं तो महाकाल भोलेनाथ की कृपा से अवश्य आपको पुत्र धन की प्राप्ति होगी। जिनकी शादी में अड़चन आ रही है, उनकी शादी के योग बनेंगे। आने वाले समय में आपको विशेष लाभ मिलेगा। प्रत्येक सोमवार की सोमवार को अगर आप ये उपाय करते हैं तो बहुत जल्दी आपको लाभ मिलेगा। सोमवार के दिन सुबह स्नान करते समय जल में तिल डाल करके स्नान करें, उसके बाद में सूर्यदेव को अर्घ दें। फिर आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। पंचामृत से और गंगा जल से भगवान शिव का अभिषेक करें। भगवान के सामने संकल्प करें। फिर आप भगवान को भस्मी अर्पण करें। उसके बाद में भगवान को बेलपत्र, आपको भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाने, तो बेलपत्रों पर ओम नमः शिवाय लिखें और एक बेलपत्र पर जय श्री राम लिख करके भगवान शिव को समर्पित कर देना है। उसके बाद में भगवान को आप धतूरे के जो फल होता है वह आपको चढ़ाना है। साथ ही भगवान को ग्यारह काली मिर्च और ग्यारह चावल के दाने आप जरूर चढ़ाएं। भगवान के सामने आप अपनी प्रार्थना बोलें और आग के पुष्प भगवान को समर्पित करें। फिर आप भगवान के सामने दीपक जलाएं और सोमवार की कथा का श्रवण जरूर करें। सोमवार आप चाहे सोलह सोमवार रखते हैं या सादा व्रत रखते हैं, लेकिन श्रवण आपको जरूर करना है। दोस्तों, उसके बाद में आपको क्या करना है कि भगवान को खीर का या चूरमे का प्रसाद अर्पण करना है और भगवान को आप केले का फल जरूर चढ़ाएंगे। माता पार्वती को सिंगार चढ़ाएं और माता पार्वती को चुंदरी और भगवान शिव को एक अंगोछा जरूर चढ़ाएं। फिर आप आते समय अगर पुत्र की कामना है तो शिवलिंग पर चढ़े हुए चावल आपको जरूर लेके आने हैं और दूसरे दिन उनका आप प्रयोग कर सकते हैं। शिवलिंग के बीच भी आप प्रयोग कर सकते हैं। अगर नियमित रूप से प्रत्येक सोमवार को आप सोमवार के व्रत रखते हैं तब भी आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। जिनकी शादी में अड़चन आ रही है वह भगवान शिव और माता पार्वती को मोली लपेटेंगे। लेकिन इस सोमवार को खास योग बना हुआ है। इस सोमवार को नौ राशियां जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली हैं, मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, उसके बाद में आपकी तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। दोस्तों, जो व्यक्ति नियमित रूप से भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, भगवान की पूजा करते हैं, उनके कार्यों में आ रही रुकावटें दूर हो जाती हैं। तो इस बार बहुत ही अच्छा योग बना हुआ है, आपको ये उपाय जरूर करने हैं। और पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करें। साथ ही हल्दी ले लें, हल्दी ले लें और भगवान शिव पर चढ़ी हुई भस्म और हल्दी, इनको आप मिक्स करके अगर तिजोरी पर स्वास्तिक चिन्ह बनाते हैं, घर के मेन दरवाजे पर स्वास्तिक चिन्ह बनाते हैं, तो आपकी किस्मत बदलने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि उस घर में भरपूर धन आता है, स्वयं माता लक्ष्मी का वास होता है। घर में अगर अशांति है, लड़ाई झगड़े होते हैं, तो शिवलिंग का चढ़ा हुआ जल ला करके आपको घर में छिड़क देना है, इससे नकारात्मकता खत्म हो जाती है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यह उपाय जरूर करें, आपकी हर मनोकामना अवश्य पूरी होगी।